तो हमास और हिजबुला की डबल खत्रे को लेकर इसराइल में बहुत घबराहट है इन दोनों ने अब ऐसे हमले करने शुरू कर दिये हैं जिसमें इसराइल बुरी तरह से फस्ता हुआ नजर आ रहा है लेकिन नेतन यहु के सलहकार इसे इसराइल के लिए मौत का फंदा बता रही हैं हाला कि इसराइल के बात करें तो इसराइल के पास अब दो विकल्ब बचे हैं या तो वो सीजफायर कर दे या फिर इस युद को लंबे वक्त तक लड़ने के लिए तयार रहे लेकिन इसराइल सीजफायर करना नहीं चाता लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि लंबा युद लड़ने के लिए उसके पास अब हतियारों की कमी भी होने लगी है और हमास अब इसी बात का फायदा भी उठाने लगा है वीडियो के एक एक फ्रेम को बहुत गोर से देखिए हमास अपने से कई गुना शक्तिशाली इसराइल की सेना से कैसे लड़ रहा है यह वीडियो इसका उड़ारण है हमास के लड़ाके बेहद सस्ते रॉकेट जिनकी कीमत कुछ सौ डॉलर भी नहीं होगी जमीन से दाग रही है इतना सस्ता और जोगार का रॉकेट हमास में तयार किया है कि इसराइल पहुंचक का है इन सस्ते से रॉकेट के लिए इसराइल को अपने लाखों डॉलर की मिसाइले खर्च करनी पड़ रही है क्योंकि घाजा की ओर से आया एक तिनका भी इसराइली डिफेंस के टार्गेट पर है और वो इसराइल की सीमा में दाखिल हो उससे पहले नर्तो नाबूत किया जाना जरूरी है हथियार शास्त्र समझे और युट में इसराइल के नुक्सान को समझे हमास का सस्ता रॉकेट इसराइल की महली बेसाइब कीमा सौ से बाद सो डॉलर कीमा लाखों डॉलर इसराइली खुफिया अजेंसी और इसराइली एरफोर्स की सारी ताकत इन जैसे बेहत कमजोर और हलके रॉकेट को रोकने में लग रही है हमास के अल्फुद्स ब्रिगट में ऐसा फ्रेंड लगाया है कि इसराइल की परिशानी बढ़ गई है यहां आपको हमास के अल्फुद्स ब्रिगट के बारे में जरूर जानना चाहिए क्योंकि इसराइल के खिलाफ हमास की लड़ाई में अल्फुद्स ब्रिगट फ्रंट लाइन पर लड़ रहा है अल्फुद्स ब्रिगट घाजा में हमास के बाद नमबर दो संगठन है 1981 से ये संगठन फिलिस्तीन में इस्लामिक राज स्थापित करने के लिए इसराइल के साथ हिंसक जंग लड़ रहा है अल्फुद्स के टॉप लीडर का नाम है जियाद अल नाखल ये खुद सीरिया की राजधानी दमिश्क में रहते हैं लेकिन वहीं से अपने लड़ातों को ओड़ देते रहते हैं हमास कैसे इसराइल की वार इस्टरडिली का दूर निकाल रहा है इसकी कुछ और बीटेल आपको आगे दिखाएंगे क्योंकि युद्ध में जीद की गैरंटी आर्थिक नौकसान की तुलना में हमेशा बड़ी होनी चाहिए लेकिन इसराइल के सार ऐसा नहीं हो रहा युद्ध में इसराइल को इतने बड़े पैमाने पर अपने संसाधनों और हथियारों का इस्तेमाल करना पड़ रहा है कि अमेरिका से अब इनकी सप्लाई शुरू हो गई है ठीक यहीं किस्सा युक्रेन में भी हुआ था दरसल युक्रेन में युक्रेन की सस्ते मिसाइलों के खिलाब रूस को अपने करोडों डॉलर की मिसाइलों का इस्तेमाल करना पड़ रहा था हमास के सस्ते रॉकेट के खिलाब इसराइल अपने महंगे मिसाइलों का इस्तेमाल कर रहा है यानि गाजा को जलाने की कीमत इसराइल को भुगतनी पड़ रही है। आबादी वाले इलाकों से होकर गुजरती है। इसे इतना ताखतवर माना जाता है कि ये पाताल मेचे पेद दुश्मन का भी पता लगा सकता है। इसराइल की मीडिया के मताविद ये ड्रोन एक बार में करीब 20 घंटे तक उडान भर सकता है। इसकी रेंज करीब 300 किलो मीटर तक बताई है। जरूर कर सकता है। दूसरी और ड्रोन के स्थर पर हमास भी कमजोर नहीं है। कामिकाजी ड्रोन टेक्नोलोजी को इरान के जरीए हमास के आतनगवादियों तक पहुचाया गया है। इसके जरीए इसरेयल की फौज के हरे एक मोव्मिन्ट को हमास के लड़ा के पहले ही जान लेते हैं। काले रंग का कामिकाजी ड्रोन आतनगाती हमला पर है। इसी ड्रोन के जरीए अभी तक आईटेएफ के खलाफ हमास ओपरिशन को अन्जाम देते आया है। ये योक्रेन में इस्तिमाल किये जा रहे इरान के शाहिद ड्रोन का सस्ता वर्जन है। हमास की सुरंगों में अभी काफी हत्यार बचे हुए हैं जिससे जमिंदूज की ये बिना हमास का संपून विनाश संभो नहीं है। लेकिन इस्रैल के साथ परिशानी ये है कि हमास सी अखिला दुश्मन नहीं है। लेबनन के हेजबुला भी हैं, यमन के हूथी विद्रोही भी हैं, जिनकी ओर से हमास के समर्थन में इस्रैल पर मिसाइलों और रॉकेट से हमले हो रहे हैं। हालात इतने बद्तर हैं जैसे कभी भी किसी वी वक्त तीसरा विश्यूयत भड़ा पुठी है। यमन के हूथी विद्रोहियों ने फिर इस्रैल को निशाना बनाने की कोशिश की है। इस विद्रोहियों के मिसाइलों को बहचान कर मार गिराया। हूथी विद्रोहियों को रोकने के लिए अमेरिका ने लाल सागर में अपना एरक्राफ्ट केरियर आइजन हावर उतारा है। तो वही हिद्रोहियों के खिलाब भूमद सागर में जेराल फोर्ड पहरा दे रहा है। इसराइल के पास खुद दुनिया का टॉप एरक्राफ्ट सिस्टम मौजूद है। इसराइल इस वक्त गाजा में अपनी पूरी ताकस से जुटा हुआ है हमास के अंतिम लडाके की मौथ तक। शमन सियाती मिसाइल को इसराइल के एरो थी मिसाइल डिफेंस सिस्टम ने नश्ट कर दिया। इस्राइल का Aero 3 Missile Defense System 60 खमले करने में माहिर है और मिसाइल को ट्राइब करके उसे हवा में तबाह करने का दम रखता है इस्राइल ने जब Aero 3 Missile Defense System का टेस्ट किया था तो ये 100% सफल रहा था हमास किसी भी इस्तर पर इस्राइल के सामने नहीं टिट सकता लेकिन सवाल है कि इस युद्ध का अंत क्या है क्या के सी साजिश के दयत पर शिमी एशिया को जलाने की कोशिश की जा रही है क्योंकि इस وقت जो साफ दिख रहा है वो ये कि गाजा की आग में आम फिलिस्तीनी मर रहे है लेकिन उस आग में कई दूसरे देश हाथ से गहे हैं करना शुरू कर दिया जैसा की दावा किया जाता रहा है संयोब तरब अमिरात और इरान के बीच भी सोलगते मुद्बे हैं 22 देशों का अरग संगठ शब्दों का खेल खेल रहा है फिलिस्तीन में मानवी अमदद के नाम पर कुछ ट्रकों को भेजे जाने के आलावा इन देशों ने कोई कदम नहीं उठाया इरान के राश्रपति इवराहिम रईसी अपने शब्दों से ही परमाणू यद्ध छेड़ती रहे है जमीन पर उनका एक भी शब्द सही नहीं उद्रा है यद्ध में कमजोर का मारा जानता है और हमास इसरेल से बहुत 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 कमजोर है लिहाजा घाजा चल रहा है धूदू कब तक जलेगा कोई नहीं जाना